आज के समय में रोड और स्थानों के नाम बहुत तेज़ी से बदले जा रहे हैं। इसको लेकर एक मामला सुप्रीम कोर्ट में पहुंचा और सुप्रीम कोर्ट ने इसको लेकर कुछ फैसला सुनाया। वह फैसला हमारे लिए और आम जनता के लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि इस फैसले के द्वारा लोगों की मानसिकता जो बहुत ख़राब हो गई है, यानी कि एक तरीके से संकीर्ण हो गई है, उसमें थोड़ा सा परिवर्तन आ सकता है और judiciary अभी भी जिंदा है या हमें पता चलता है। क्योंकि judiciary को लेके बहुत सारे आरोप लग रहे हैं, उसके उससे रिलेटेड मैं एक कंप्लीट वीडियो लेकर आऊँगा 360 डिग्री में, ताकि आप ये जान सकें कि judiciary खतरे में क्यों है और इसके ऊपर क्वेश्चन मार्क क्यों उठ रहा है। उससे रिलेटेड इस टॉपिक को शुरू करने से पहले जल्दी से आप ये जान लीजिए कि अनअकैडमी के द्वारा आज ये लास्ट ऑफर है 20% डिस्काउंट लेने का। अगर आप किसी भी कैटेगरी का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं, चाहे वो judiciary हो चाहे वो अन्य कैटेगरी, आप उसके लिए रेफरल कोड लाइफ टेन यूज कर सकते हैं, जिससे आपको 20% डिस्काउंट मिल जाएगा। और इस 20% डिस्काउंट को अवेल करने के लिए आपके पास टाइम बहुत कम है और साथ ही साथ बहुत सारे बैचेस भी स्टार्ट कर दिए गए, आप इस बैचेस को ज्वाइन कर सकते हैं। एमपी की एमपी judiciary के लिए 30 मार्च से बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं और साथ ही साथ बिहार के लिए भी बैचेस स्टार्ट हो चुके हैं, बिहार और यूके, यूनाइटेड किंगडम नहीं उत्तराखंड भाई, उनके लिए थ्री मंथ बैचेस स्टार्ट हो चुके हैं। चलिए अब हम लोग आते हैं सुप्रीम कोर्ट में एक पीआईएल दाखिल हुआ था, उसके ऊपर चर्चा कर लेते हैं। अब इसमें हुआ क्या, एक अश्विनी नाम के एक व्यक्ति हैं जो वकील भी हैं और साथ ही साथ क्या है, बीजेपी के नेता भी हैं। तो वकील होने के साथ साथ बीजेपी नेता, इन्होंने एक जनहित याचिका दायर की। जनहित याचिका में कहा कि सरकार को यानी कि गृह मंत्रालय को गृह मंत्रालय को एक कमीशन का गठन करना चाहिए, एक समिति का गठन करना चाहिए और उसके द्वारा लगभग एक हज़ार से ज़्यादा ऐसे स्थान फाइंड करने चाहिए जो इतिहास में नाम बदले गए थे मुगल शासकों के द्वारा। अब उनके नाम किए जाने चाहिए, नाम परिवर्तन कर देने चाहिए, जैसे कि इलाहाबाद से नाम बदल के प्रयागराज कर दिया गया। तो ऐसे तमाम जगहों के नाम बदलिए जो मुगल काल में बदले गए थे। अब शीर्ष अदालत, शीर्ष जो अदालत थी यानी सुप्रीम कोर्ट थी, सुप्रीम कोर्ट ने कहा क्या, भैया आपने पीआईएल क्यों दाखिल किया है, क्या आपका फंडामेंटल राइट्स वायलेट हुआ है क्या, क्या आपने जो याचिका है वो आर्टिकल 32 के तहत दायर की है? तो उन्होंने कहा हाँ दायर की है। भैया तो बताओ कौन सा फंडामेंटल राइट्स वायलेट हुआ है? तो उन्होंने कहा आर्टिकल 25।
आर्टिकल 25 वायलेट ही नहीं होता क्योंकि व्यक्तिगत धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार है। यहाँ स्थान का धर्म से कोई लेना देना है, किसी भी प्रकार से धर्म कहीं आ ही नहीं रहा है। और आर्टिकल 26 क्या कहता है? सामूहिक यानी कि सामाजिक संगठनों के, सामूहिक संगठनों के धार्मिक स्वतंत्रता से संबंधित अधिकार है, वो भी वायलेट नहीं हो रहा है। तो उन्होंने कहा कि आपका कोई भी फंडामेंटल राइट्स वायलेट नहीं हो रहा है, इसलिए इस याचिका को खारिज किया जाता है। उन्होंने इसके बाद ये भी टिप्पणी की कि यह तो भारतीय इतिहास है, पहली बात तो इतिहास को कभी बदला जा सकता है क्या? जब इतिहास को नहीं बदला जा सकता है तो स्थानों के नाम क्यों बदले जाएं? आप मुझे बस ये बताइए, क्या आप अपनी ज़िंदगी में अपने पास्ट को यानी कि अपने एक्स को भुला सकते हैं? उसका नाम बदल सकते हैं? उसके बिहेवियर को चेंज कर सकते हैं? नहीं कर सकते हैं, बिल्कुल नहीं कर सकते। तो यहाँ पे इतिहास को चेंज नहीं किया जा सकता है, तो यहाँ पे स्थानों के नाम भी नहीं बदले जा सकते। आप अपने हिसाब से नहीं बदल सकते भैया, जब सामने वाला बदलना चाहेगा तभी बदल सकते हैं। समझ रहे होंगे मेरी बात। भारत में आज भी लोकतंत्र कायम है, आप भूतकाल के लिए वर्तमान को बदलने की मांग कर रहे हैं जो सरासर गलत है। देश में पहले से ही बहुत मुद्दे, उन मुद्दों पे काम करने की जरूरत है, उन पे निर्णय लेना है ना हमको, नहीं तो सामाजिक न्याय कैसे आ पाएगा? वैसे ही आम जनता परेशान है। तो न्यायमूर्ति के एम जोसेफ और जो न्यायमूर्ति बी वी नागरत्ना है, उनकी पीठ ने कहा हिंदू धर्म में किसी प्रकार से कोई भी कट्टरता नहीं है और हम ये चाहते हैं कि इस तरीके की बातें आप ना करें क्योंकि यह इतिहास के बारे में है और इतिहास बदलने का काम आपका नहीं है। और सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा कि यह जन, जो अभी हमने बताया उसके तहत भैया याचिका, तो उपाध्याय ने क्या कहा, जो अश्विनी उपाध्याय जिन्होंने पीआईएल दाखिल किया, उनका भी व्यू पॉइंट जान लेते कि वो क्या कहना चाह रहे हैं। उन्होंने कहा कि गरिमा, संस्कृति, धर्म का अधिकार, जानने का अधिकार और यह नामों की बहाली से जुड़ा है। संबंधित मामला तीन जजों के पास भेजा गया है, कृपया देखें। पीठ ने कहा कि यह एक पूरी तरह से अलग मुद्दा है, सड़कों के नाम का धार्मिक पूजा स्थलों से कोई भी लेना देना नहीं है। ये याद रखिए, जो सुप्रीम कोर्ट ने इंटरप्रिटेशन किया है इनकी पीआईएल को, वो काफी महत्वपूर्ण है। उपाध्याय ने राम युग के बदले हुए नामों का उदाहरण दिया। पीठ में शामिल न्यायमूर्ति ने कहा कि यह इतिहास का एक तथ्य है, क्या आप इसे खारिज कर सकते हैं? हम पर विदेशी आक्रमणकारियों का शासन रहा है, हम पर कई बार आक्रमण हुए हैं, क्या हम इतिहास को बदल सकते हैं? इतिहास को नहीं बदला जा सकता है, तो क्या हम बाकी चीज़ों को, बाकी चीज़ों पर काम ना करके इतिहास को बेहतर करने की कोशिश करें? इतिहास एक ऐसी चीज़ है जो परमानेंट है।
टेम्परेरी नहीं है। जो चीज़ें टेम्परेरी होती हैं उनको बदली जाती है, जो स्टेबल हैं, परमानेंट हैं, आप उनको नहीं बदल सकते। इस माध्यम से ये रास्ता साफ हो गया है कि जो ऐसी जगह हैं उनका नाम ना बदलकर विकासात्मक काम किए जाए, यानी कि आधारभूत संरचनाओं के डेवलपमेंट पे काम किया जाना चाहिए और लोगों को फास्ट जस्टिस मिल सके, यानी कि त्वरित न्याय मिल सके जिसका लोग इंतज़ार कर रहे हैं। ऐसी पीआईएल पे टाइम ना वेस्ट करके भविष्य की चिंताओं पे काम करने वाले केसेस पे ध्यान दिया जाए ताकि आम जनता जो है विश्वास कायम कर सके judiciary पे, क्योंकि देर से दिया गया न्याय न्याय नहीं होता है और उससे आम जनता बहुत परेशान है। और इसी को लेकर न्यायमूर्ति ने भी चिंता जाहिर की है कि हमारे पास और भी काम है, और भी मुद्दे हैं जिनके ऊपर हम काम कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो के माध्यम से आपके अंदर एक जागरूकता आई होगी और आपके सोचने और समझने का तरीका बदला होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much. जय हिंद।